Hey guys, welcome once again. आज हम जानेंगे essential requirements of dying declaration. हम प्रीवियस वीडियो में जान चुके हैं कि dying declaration क्या चीज़ है, लेकिन आज हम इसका एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स जानेंगे, मतलब कि किन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है एक dying declaration को कोर्ट में एक्सेप्टेबल करवाने के लिए। ठीक है, क्योंकि हर dying declaration ज़रूरी नहीं है कि वो एक्सेप्टेबल हो जाए, तो इसकी कुछ एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स है जो कि हमें चाहिए, मैंडेटरी है, वो चीज़ चाहिए, तब वो कोर्ट में एक्सेप्टेबल भी है और साथ ही साथ वो एक वैल्यूएबल एविडेंस भी है। ठीक है, तो dying declaration के बारे में I hope आप सब जान चुके होंगे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप वो वीडियो प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और मैं उसका लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो ये section 32 clause 1 of Indian evidence act की बातें हैं, इसी में हम पढ़ रहे हैं कि आज एसेंशियल रिक्वायरमेंट्स क्या हैं। तो चलिए without wasting any further time हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए देखिए, एसेंशियल रिक्वायरमेंट, जैसे कि आप सबको पता है कि ये कुछ ज़रूरी रिक्वायरमेंट्स हैं जो dying declaration को एक्सेप्टेबल बनाते हैं और एक मोर वैल्यूएबल एविडेंस बनाते हैं। इसकी पहला जो पॉइंट है कि to whom the statement is to be made and its form, मतलब ये स्टेटमेंट किसको कही गई और ये किस तरीके से कही गई, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। और ये किस बिहाफ पे कही गई, ये जो चीज़ कंक्लूड होगी उस पर डिपेंड है कि ये कोर्ट में कितना एक्सेप्टेबल होगा। मतलब सिंपली समझिए कि स्टेटमेंट किसको कही गई। देखिए, अब कोई व्यक्ति मर रहा है तो वो किसी स्पेसिफिक पर्सन को ढूंढेगा नहीं कि मैं इसके सामने मरूं, बट वो किसके सामने मरा, उसने क्या-क्या बताया, किसको बताया, वो ज़रूर डिपेंड करेगा कि इसके कही गई बातों का कितना वैल्यू होगा। मतलब a statement of dying declaration could be made to any person. Doctor भी हो सकता है, मैजिस्ट्रेट भी हो सकते हैं, पुलिस ऑफिसर, फ्रेंड या नियर रिलेटिव्स। इन चारों के पास चांसेस है कि वो पर्सन मर जाए। अगर इन चारों में से किसी को भी बता गया है, लेकिन अगर एक डॉक्टर इन मैजिस्ट्रेट को बता गया है, ठीक है, या तो फिर डॉक्टर होगा या तो मैजिस्ट्रेट होगा, अगर इनको कोई स्टेटमेंट कही गई है तो उसका ज़्यादा वैल्यू होगा, बिल्कुल होगा। क्यों? चांसेस ज़्यादा हैं कि वो डॉक्टर के सामने मरे, because hospital में ज़्यादातर, अ, पेशेंट की डेथ होती है। अब वो अपनी डेथ के बारे में कुछ डॉक्टर को बता गया तो वो भी एक वैल्यूएबल एविडेंस है, और मैजिस्ट्रेट को बता गया तो मैजिस्ट्रेट की वैल्यू तो होती ही है, ठीक है। लेकिन अगर एक पुलिस ऑफिसर या फिर क्लोज रिलेटिव्स को बता गया तो उनकी वैल्यू भी होगी, लेकिन मैजिस्ट्रेट और डॉक्टर से थोड़ी कम होगी, ठीक है। तो पहला पॉइंट यही कहता है कि किसको स्टेटमेंट कही गई है, ये एक एसेंशियल रिक्वायरमेंट है dying declaration का कि इसकी कितनी वैल्यू देखी जाएगी।
मैजिस्ट्रेट एंड डॉक्टर की ज़्यादा वैल्यू है, पुलिस ऑफिसर एंड रिलेटिव्स की कम वैल्यू है। इसी में सेकंड पॉइंट है, no particular form of recording a statement is prescribed, the statement could be written, oral और इवन वर्बल। मतलब अब कोई तरीका नहीं बताया गया है कि वो किस तरीके से स्टेटमेंट देगा, because मरता हुआ व्यक्ति है, अपनी डेथ के बारे में कुछ बता के जा रहा है, तो हम थोड़ी कहेंगे कि तू क्वेश्चन आंसर थोड़ी करेंगे हम उससे। तो सिंपली रिटर्न भी हो सकता है, ओरल भी हो सकता है और इवन वर्बल भी हो सकता है। मतलब बाय जेस्चर भी वो संकेत करके, इशारा करके, अ, बता सकता है कि हाँ अपने डेथ का कॉज, ठीक है। क्योंकि dying declaration में जो मेन इशू होता है वो क्या होता है कि उसकी डेथ कैसे हुई, वो ये बताने वाला होता है, ठीक है। धमाल मूवी की तरह नहीं कि वो पैसों के बारे में बता रहा है, तो वो dying declaration नहीं है। हालाँकि माना जाता है कि मरता हुआ व्यक्ति झूठ नहीं बोलता है, उसके कथन को हम मतलब, अ, सच ही मानते हैं और हम उस पर एक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर वो अपनी डेथ के कॉज के बारे में बता रहा है कि मेरी डेथ कैसे हुई, तो वो होता है dying declaration, और धमाल मूवी वाला dying declaration नहीं होता है, ठीक है। अब इसमें केसेस हैं, ये जानते हैं। क्वीन एम्प्रेस वर्सेस अब्दुल्ला 1885 का है, where the throat of the deceased girl was cut and she being unable to speak indicated the name of the accused by the sign of her hand. मतलब उसने अपने हाथ के इशारे से बताया, उसका गला कटा हुआ है, वो बोल नहीं पा रही है, लिख नहीं सकती है, तो उसने इशारों से बता दिया। ये भी हमने क्या माना, रेलिवेंट एज dying declaration. इसीलिए dying declaration की कोई फॉर्म निर्धारित नहीं है, ना ही किसको ये देनी है वो निर्धारित है। बट इतना याद रखना, डॉक्टर को या मैजिस्ट्रेट को दी है तो अपर हैंड पे रहेगी वैल्यू, ठीक है। ये फर्स्ट पॉइंट है। सेकेंड is, second नहीं, अभी इसमें एक और केस हुआ, अ, Chacko versus state of Kerala 2003। इसमें बोला गया it is not always necessary that a dying declaration should be certified by a doctor before reliance could be placed on the same. मतलब उस स्टेटमेंट में भरोसा करने से पहले ज़रूरी नहीं है कि वो एक डॉक्टर द्वारा सर्टिफाइड हो, ठीक है, कि इसकी मृत्यु कैसे हुई। अब डॉक्टर जैसे बताएगा और उसने जैसे बताई है, ज़रूरी नहीं है कि हम इसको हम कोरोबरेट करें, ठीक है। But then in the absence of any such certificate by the doctor, the court should be satisfied that from the material on record it is safe to place reliance on the such uncertified declaration. बिल्कुल, अगर देखिए डॉक्टर ने भी और जो उसने कही थी मरते वक्त बातें बिल्कुल एग्जैक्ट मैच कर गई, तो फिर तो बल्ले बल्ले, वो तो एक पक्का सबूत बन गया। लेकिन अगर डॉक्टर की बात, डॉक्टर ने मतलब सर्टिफाई नहीं करी है उसकी बात, फिर भी हम उसको डिनाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब उस केस में क्या होगा कि कोर्ट को अपने आप को सेटिस्फाई करना पड़ेगा कि हाँ ये रिकॉर्ड्स जो हैं ये सब चीज़ें भरोसे करने लायक है, ठीक है, उसकी बातें भरोसे करने लायक है। तो ये Chacko versus state of Kerala एक इंपॉर्टेंट case law होता है dying declaration में, ये माना जाता है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। Second is the person making the statement must have died, एक essential requirement of dying declaration. पहला हमने जाना क्या इसकी फॉर्म होनी चाहिए और किसको ये दिया जाना चाहिए। सेकंड, इसका एक एसेंशियल रिक्वायरमेंट है कि जिसने स्टेटमेंट दी है वो मर जाना चाहिए, बिल्कुल, मतलब ज़रूरी नहीं है कि वो मर जाना चाहिए। अगर इस dying declaration की वैल्यू को देखना है तब बोल रहे हैं हम कि वो मर जाना चाहिए, क्योंकि अगर वो जिंदा है, चाहे वो किसी भी कंडीशन में है, बट वो जिंदा है हॉस्पिटल में, तो उसकी जो कथन है वो कभी भी डिनाई हो सकता है उसी के द्वारा, क्योंकि जब वो बिल्कुल सही हो गया, कोर्ट में आने की स्थिति में है, या फिर मैजिस्ट्रेट उसके पास जाके, अ, समझ सकते हैं, तो फिर वो वहाँ पे जाके बताएगा, उसकी ज़्यादा वैल्यू होगी, ना कि तब जब वो बिल्कुल मरने की कंडीशन में था। इसीलिए dying declaration को अगर वैल्यू देनी है, अगर उसको कोर्ट में रखना है, तो वो जिसने स्टेटमेंट दी है वो मर जाना चाहिए, तभी तो dying declaration की वैल्यू होगी। क्योंकि dying declaration का मतलब ही ये है कि वो व्यक्ति मर गया है और उसका मरना ही क्वेश्चन में है, ठीक है। तो death need not occur immediately after making the statement. If the person making the declaration did not die, his statement is inadmissible as a dying declaration. बिल्कुल, but it might be relied on under section 156। वो तो कोरोबरेशन के लिए हमेशा तैयार रहेगी उसकी, उसकी स्टेटमेंट, लेकिन dying declaration के तौर पे वो वैल्यू नहीं होगी अगर वो जिंदा है तो। ये बोला गया था हमारा Gajula, uh, Surya Prakash Rao versus state of Andhra Pradesh 2010 का केस है, ये लेटेस्ट है। Further the deceased must be proved to have died as a result of injuries received in the incident. मतलब where A made a statement shortly after an injury and he was admitted in a hospital and thereafter discharged, but after 5 days he died of high fever. The statement made by him is not admissible. बिल्कुल वो उन्हीं इंजरीज के द्वारा मरना होना चाहिए, ठीक है, जिसके बारे में वो बता रहा है। ऐसा नहीं है कि वो पहले ठीक हो गया, फिर उसके बाद वो 5-10 दिन बाद घर गया, फिर उसको बुखार आया, फिर वो मर गया, तो वो 10 दिन पहले की स्टेटमेंट अब dying declaration नहीं मानी जाएगी, ठीक है। तो आई होप सेकंड क्लियर है। आगे चलते हैं। Statement must relate to the cause of his death और the circumstances of the transaction which resulted in his death. मतलब third essential requirement of dying declaration क्या कहती है कि statement must relate to the cause of his death. मतलब जो स्टेटमेंट उसने दी है वो अपनी डेथ के बारे में बता रहा हो, ठीक है। धमाल मूवी की तरह नहीं कि सेंट सेबेस्टियन में 10 करोड़ रुपए है, मैं मरने वाला हूँ तो आप जाके निकाल लो, नहीं, वो चीज़ नहीं, क्योंकि वहाँ पे उसने अपने डेथ का कॉज ही नहीं बताया, तो dying declaration कैसे होगी। तो dying declaration का मतलब है कि वो अपनी डेथ का कॉज बताए, या फिर कुछ और भी ना बताए कि उसको कैसे मारा गया, या फिर कुछ उसके दिमाग में कोई पुरानी बातें चल रही हो, वो सब चीज़ें नहीं, वो खुलासा नहीं, सिर्फ अपनी डेथ का खुलासा, ठीक है। If the statement made by the deceased does not relate to his death but to the death of another person, it is not relevant. अगर किसी और के बारे में भी बता रहा है कि उसकी डेथ कैसे हुई थी, उसकी डेथ मैंने करी थी, या कुछ भी खुलासा कर दे, तो वो dying declaration नहीं है, ठीक है। फोर्थ देखते हैं, the cause of death must be in question. बिल्कुल एसेंशियल है। अब हम dying declaration का एसेंशियल पढ़ रहे हैं तो उसका डेथ जो है वही क्वेश्चन में होना चाहिए। अगर क्वेश्चन में है कि चोरी कैसे हुई और वो कह रहा है कि मेरी डेथ ऐसे हुई, तो वहाँ पे ये कुछ वैल्यू ही नहीं रखता, क्योंकि उसकी डेथ ही क्वेश्चन में होनी चाहिए। अगर सबको पता है कि इसकी डेथ नॉर्मल हुई है, ठीक है, मतलब नेचुरल सर्कमस्टांसेस में हुई है और वो बता के जा रहा है कुछ और, तो उसमें उसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है ना। तो डेथ ही क्वेश्चन में होनी चाहिए कि हाँ यार ये मरा कैसे, और उसने बता दिया कि मैं ऐसे मरा हूँ, तो तब वैल्यू होगी dying declaration की, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है the statement must be complete and consistent. बिल्कुल सही बात है, अगर हम किसी की स्टेटमेंट के बेसिस पे किसी और को सजा हम देने जा रहे हैं तो वो स्टेटमेंट मेक श्योर कि वो एक कंप्लीट स्टेटमेंट हो और कंसिस्टेंट हो। मतलब if the deceased fails to complete the main sentence like the genesis और motive for the crime, a dying declaration would be unreliable. क्योंकि अब हम उसकी डिक्लेरेशन के बेसिस पे किसी को हम सजा देंगे, ठीक है, अब सजा देंगे तो हो सकता है वो निर्दोष हो, इसीलिए हम मेक श्योर करें कि हाँ वो स्टेटमेंट जो दी गई है वो कंप्लीट है, कंसिस्टेंट है और हम उसे कोरोबरेट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसमें एक केस है Ojha versus state of Bihar, Supreme Court का है। A dying declaration ought not to be rejected because it does not contain details और सफर फ्रॉम माइनर इनकंसिस्टेंसीज। इसका ये भी मतलब नहीं है, यहाँ पे Supreme Court ने क्लियर किया, इसका ये भी मतलब नहीं है कि बिल्कुल वो जो मृत व्यक्ति बता के जा रहा है वो बिल्कुल एग्जैक्ट और बिल्कुल मतलब जैसे होता है ना कि अब कोई मरने वाला है तो वो, आ, उसके वर्ड्स क्लियर ना हो, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तो उसके वर्ड्स क्लियर ना हो, छोटी मोटी इनकंसिस्टेंसीज हो, तो इनको हम इग्नोर कर देंगे, ठीक है। हम उसके मेन फोकस पर रखेंगे कि उसने एक्चुअल में अपना जो कॉज था डेथ का वो बताया नहीं बताया, क्या किया, ठीक है। अगर उसने बता दिया, इशारों में भी बता दिया कि उसने इस कलर की ड्रेस पहनी थी वो, या फिर वो उस घर से आया था, या फिर वो उस कार में आया था, कुछ भी, तो ये सब चीज़ें हम रिजेक्ट नहीं करेंगे और हम इसे वैलिड मानेंगे, ठीक है। लेकिन अगर कुछ मेन पॉइंट वो बताने में रह गया जिससे हम कुछ कंक्लूड नहीं कर सकते, तो फिर हम उस, उसकी स्टेटमेंट को भी रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Six point, declarant must be competent as a witness. मतलब जो डिक्लेयर करके जा रहा है, जो अब मर रहा है और वो बता के जा रहा है, वो कॉम्पिटेंट होना चाहिए एज अ विटनेस, तभी तो उसकी गवाही को हम कोर्ट में वैलिड मानेंगे। अगर एक बच्चा मर रहा है या फिर अनसाउंड पर्सन है, कुछ भी है, इंसेन है, तो उसकी अगर वो जिंदा भी होता तब भी हम उसकी वैल्यू को, स्टेटमेंट को वैल्यू नहीं देते कोर्ट में, तो अब जब मरने पे हम कैसे दे दें फिर, ठीक है। इसीलिए वैल्यू उसी की स्टेटमेंट को मिलेगी जिसकी जिंदा रहने पे मिलती, मतलब चाइल्ड की dying declaration जो है इनएडमिसिबल बताई गई है, ठीक है। जो भी विटनेस के लिए कॉम्पिटेंट नहीं है वो उनकी स्टेटमेंट भी कॉम्पिटेंट नहीं है, सिंपल। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये सबको पता होना चाहिए और इसी पे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं कि FIR as a dying declaration, मतलब कि एफआईआर को हम dying declaration मान सकते हैं। इसमें देखिए case law है तीन और ये तीनों ही case law इस पूरे टॉपिक को क्लियर कर देते हैं, ध्यान से सुनिएगा। Where the injured person lodge the FIR and then died, जैसे इंजर्ड पर्सन ने एफआईआर लिखवाई और वो बिल्कुल इस कंडीशन में था और वो मर गया, ठीक है। It was held to be relevant as a dying declaration, बिल्कुल, क्योंकि उसका आखिरी कथन ही तो dying declaration होता है। अब वो आखिरी कथन जो है उसने एफआईआर के तौर पे लिखवा दिया, तो क्या दिक्कत है, वो क्या माना गया, बिल्कुल वैलिड माना गया। के रामचंद्र रेड्डी वर्सेस पब्लिक प्रोसिक्यूटर 1976, इसको आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है, इस केस में बोला गया ये। Second is a complaint made to a police could be taken as dying declaration. अगर एफआईआर नहीं हुई और सिर्फ हम कंप्लेंट ही लिखवाई पुलिस को, वो भी dying declaration मानी जा सकती है, लेकिन वो स्टेटमेंट आखिरी होनी चाहिए, आखिरी और उसके मतलब इमीडिएट कॉज में उसकी डेथ हो जानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि एफआईआर लिखवाई फिर वो आराम से घर गया, फिर एक दिन सोया, फिर दूसरे दिन, मतलब दो चार, मतलब एक कंसिस्टेंट गैप नहीं होना चाहिए, ठीक है, वो उसकी आखिरी स्टेटमेंट होनी चाहिए, तो हम उसे वैलिड मानते हैं। थर्ड केस है a dying declaration recorded by police alone is relevant under section 32(1). However, it is better to have such a statement out of consideration unless the prosecution satisfies the court as to why it was not recorded by a magistrate or a doctor. ये लक्ष्मी वर्सेस ओम प्रकाश 2001 का केस है। इसमें बोला गया कि अगर पुलिस ने रिकॉर्ड करी है, ठीक है, वो ठीक है, वैलिड है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें प्रोसिक्यूशन को सेटिस्फाई करना पड़ेगा कोर्ट को कि ये मैजिस्ट्रेट एंड डॉक्टर के द्वारा क्यों नहीं लिखवाई गई, ठीक है। अब वो कहेंगे कि टाइम नहीं था या पुलिस स्टेशन में ही मर गया या फिर कुछ और सर्कमस्टांसेस, रोड पे ही मर गया, तो फिर पुलिस ही जाहिर तौर पे वो रिकॉर्ड करेगी। लेकिन अगर सिचुएशन थी, चांसेस थे मैजिस्ट्रेट एंड डॉक्टर के वहाँ पहुँचने के, उन्हें बुलाने के, उन्हें बताने के, तो फिर उस पर क्वेश्चन किया जा सकता है और ये प्रोसिक्यूशन को सेटिस्फाई करना पड़ेगा कोर्ट को। तो अगर वो कर देता है तो हम उस dying declaration को रेलिवेंट मानेंगे, और अगर नहीं कर पाता है तो कोर्ट उसे रिजेक्ट कर सकती है, ठीक है। तो ये था FIR as a dying declaration. तो इसका जो अगर हम एक वर्ड में आंसर बोले तो यस, एफआईआर भी dying declaration वैलिड होती है, ठीक है, बट वो सर्कमस्टांसेस देखेगा कोर्ट, वो केस टू केस डिपेंड करता है, ठीक है। I hope आपको ये टॉपिक पूरा समझ में आ गया होगा। Essentials of dying declaration बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपको ये वीडियो और मेरी मेहनत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसमें ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेगी। और ये जो भी मैंने ये आपको स्लाइड्स के तौर पे दिखाया, ये आप बिल्कुल नोट बना सकते हैं, कॉपी में नोट्स बनाइए इसके, या फिर इसके प्रिंट आउट निकलवाइए, जो भी करना है आप, ये बिल्कुल यूज़फुल है। ये बिल्कुल छटे हुए नोट्स हैं, बिल्कुल जो आपके हमेशा काम आएंगे, तो आप इसका फ़ायदा ले सकते हैं और अपने दोस्तों को ये वीडियो शेयर कीजिए। Thank you so much, bye bye.